समस्त ज्योतिष प्रेमियों को मेरा नमस्कार। प्रिय दर्शकों, आज हम देवगुरु बृहस्पति के बारे में चर्चा करेंगे। आपकी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति बारह भाव में कैसा प्रभाव देंगे, इस पर आज हम चर्चा करेंगे और साथ ही एक ऐसा महा उपाय बताएंगे कि आप अपनी जन्म कुंडली में कमजोर गुरु को कैसे मजबूत कर सकते हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली में बृहस्पति कमजोर हैं तो उसको मजबूत करने के लिए एक उपाय अवश्य बताएंगे। वैदिक ज्योतिष में बृहस्पति ग्रह को गुरु कहा गया है। बृहस्पति ग्रह या गुरु के तीन नक्षत्र पुनर्वसु, विशाखा और पूर्वा भाद्रपद। देवगुरु बृहस्पति की दो राशियां धनु और मीन। धनु राशि भी गुरु की है और मीन राशि भी गुरु की है। कर्क राशि में गुरु को उच्च माना गया है, यानी जो कर्क राशि है वह गुरु की उच्च राशि है, जबकि मकर राशि गुरु की नीच राशि मानी गई है। गुरु को वैदिक ज्योतिष में आकाश तत्व माना जाता है। गुरु को ज्ञान, शिक्षक, संतान, बड़े भाई, धार्मिक कार्य, पवित्र स्थल, धन, दान, पुण्य आदि का कारक माना गया है। गुरु जहां भी बैठते हैं, जिस भी भाव में बैठें, जैसे मांझी लग्न में बैठे हैं, तो इनकी तीन दृष्टियां, पांचवीं दृष्टि, सातवीं दृष्टि और नवीं दृष्टि, तीन दृष्टियां होती हैं। विद्वान यह मानते हैं कि गुरु की दृष्टि में अमृत होता है। यह जिस भाव को देखते हैं उस भाव में वृद्धि कर देते हैं। इन तीनों दृष्टियों से जिस भाव में देखते हैं उस भाव की वृद्धि कर देते हैं, अर्थात उस भाव के फल में बढ़ोतरी करते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि अगर गुरु अकेला बैठा हुआ है तो भाव नाश करता है। उस भाव में जिस भाव में गुरु बैठा हुआ है उस भाव में कमी कर देता है, ऐसा नहीं है। यहां तक कि गुरु छठवें, आठवें और बारह बाबो का बारहवें भाव में भी बुरा फल नहीं देते हैं। हां, अगर गुरु आपके दूसरे भाव में बैठे हों, पांचवें भाव में बैठे हों, सातवें भाव में बैठे हों या फिर ग्यारहवें भाव में अकेले बैठे हों, ध्यान दीजिएगा, अगर इन भावों में गुरु अकेले बैठे हुए हैं तब यह कुछ हद तक भावना की संभावना कह सकते हैं, उसके प्रभाव में कुछ कमी दे सकते हैं, अन्य स्थितियों में नहीं। या अकेले ना होकर के किसी ग्रह के साथ बैठे हुए हैं तब भी यह कोई दुष्प्रभाव नहीं देते हैं। गुरु कभी भी किसी का अहित नहीं करता। गुरु कभी अशुभ नहीं होता। वह अगर अशुभ दशाओं में है तब भी अन्य ग्रहों के अपेक्षा कम बुरा प्रभाव देता है। अगर हम बात करें जन्म कुंडली के लग्न में बैठे हुए गुरु की, अगर आपकी जन्म कुंडली के लग्न में गुरु बैठा हुआ है तो कैसा प्रभाव देगा? तो जन्म कुंडली के प्रथम भाव यानी लग्न में गुरु सामान्यतः उत्तम फल ही देता है।
आप एक मनोहर व्यक्तित्व के स्वामी होंगे। आप बलवान होंगे, दीर्घायु होंगे, स्पष्ट वक्ता हो सकते हैं, स्वाभिमानी हो सकते हैं। आप स्वभाव से उदार, ब्राह्मणों और देवताओं में श्रद्धा रखने वाले, दान धर्म में गहरी आस्था रखने वाले, विद्या अभ्यासी और विचारपूर्वक कार्य करने वाले होंगे। आपको घूमने फिरने का भी शौक हो सकता है। अगर आपके लग्न में गुरु बैठे हुए हैं तो आप अध्यात्म और रहस्यमयी विद्याओं में गहरी रुचि ले सकते हैं। लग्न में बैठा बृहस्पति आपके स्वभाव को स्थिर बनाता है, आपको उदार और प्रामाणिक सच बोलने वाला बनाता है, न्यायप्रिय व्यक्ति बनाता है, आपको राजा के द्वारा या सरकार के द्वारा मान सम्मान और धन की प्राप्ति करवाता है। हाँ, कभी-कभी यह देखा गया कि अगर लग्न में बृहस्पति बैठा हुआ है, लग्न में गुरु बैठा हुआ है, तो झूठी अफवाहों के चलते भी आपको कुछ कष्ट हो सकता है। आप अपने शत्रुओं के लिए विषुवत कष्टकारक हो सकते हैं। यदि आप पुलिस, सेना या आबकारी विभाग से जुड़े हुए हैं तो लग्न का बृहस्पति बहुत अच्छा नहीं माना जाता, आपके लिए हानिकारक भी हो सकता है, विशेषकर तब जब आप रिश्वतखोरी करेंगे। गुरु को रिश्वतखोरी पसंद नहीं है। अगर आप रिश्वतखोरी करें और आपके लग्न में बृहस्पति बैठे हुए हैं तो आपको नुकसान होगा ही होगा। आप विभिन्न प्रकार के भोगों में अपना धन खर्च करेंगे। आपको स्त्री, पुत्र आदि का सुख प्राप्त होगा। लग्न में बैठा बृहस्पति आपके पुत्र को भी दीर्घजीवी बनाता है, आपको स्वर्ण रत्नों का शौकीन बनाता है। बात करें अगर जन्म कुंडली के दूसरे भाव में, इसे धन का भाव कहा जाता, वाणी का भाव कहा जाता है। यहां बैठा हुआ गुरु आपको सुंदर मुखाकृति देने वाला होगा, आपको रूपवान, सुंदर शरीर वाला आयुष्मान व्यक्ति बनाता है। आपका साहस और सदाचार सराहनीय होगा। द्वितीय भाव में बैठा बृहस्पति आपको सदैव उत्साही बनाएगा, सम्मान करने वाला और अपना सम्मान चाहने वाला भी बनाएगा। आप दूसरों का सम्मान करेंगे और खुद भी सम्मान के लिए लड़ेंगे। सम्मान से बड़ा आपके लिए कोई भी धन नहीं हो सकता। आपकी वाणी प्रभावशाली होगी, अच्छी होगी। आप मधुर और यथार्थ बोलने वाले होंगे। किसी भी सभा में दिया गया आपका संभाषण लोगों को मंत्रमुग्ध करने वाला होगा। आप धनवान होंगे, सभी प्रकार से अधिकारों, सभी प्रकार के अधिकारों से युक्त होंगे। इसमें दो राय नहीं है। आप संपत्तिवान हो सकते हैं, संपत्तिवान होंगे। आप धन संग्रह करने में भी निपुण होंगे।
बहुत लोगों को देखा गया, उनके पास इनकम के कई स्रोत होते हैं, बहुत सारा धन आता है लेकिन उसे संचय नहीं कर पाते। लेकिन अगर आपके द्वितीय भाव में बृहस्पति हैं तो आप धन संग्रह करने में निपुण होंगे। सोना, चांदी, सरकारी नौकरी, बैंक, शिक्षण संस्थान या देवालय आदि से आपको धन भी प्राप्त होगा और यश भी प्राप्त होगा। आप कलेक्टर, मजिस्ट्रेट या न्यायाधीश भी हो सकते हैं। आपके जीवन काल का सत्ताईसवां वर्ष आपके लिए खास हो सकता है। आपके जीवन का सत्ताईसवां वर्ष आपको राजा से या कह सकते हैं सरकार से सम्मान दिलाने वाला होगा। वहीं अगर बात करें जन्म कुंडली के तीसरे भाव में से पराक्रम का भाव भी कहा जाता है।